हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 18 area for trapezium and a polygon exercise 18C के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। बच्चों एक्सरसाइज 18C में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, हमने क्वेश्चन को सॉल्व करना है और जो करेक्ट ऑप्शन है उसके ऊपर टिक करना है। बच्चों class 8 के जितने भी हमने चैप्टर्स की वीडियो बनाई है सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। बच्चों क्वेश्चन 1 है, the parallel side of a trapezium measures 14 centimeter, 18 centimeter and the distance between them is 9 centimeter. The area of a trapezium. अब बच्चों क्वेश्चन को ना मैं आपको समझाती हूँ, ठीक है। अगर हमें क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप के बजाय अगर हमें सॉल्व करना है तो उसको कैसे सॉल्व करना है। बच्चों Trapezium कैसे होता है, ये हमारा Trapezium हो गया, ठीक है, इसको नाम दे दिया ए बी सी, सी डी, ठीक है। अब वो कह रहे हैं parallel side of a trapezium measure 14 centimetre, ये 14 सेंटीमीटर है छोटी वाली, और बड़ी वाली क्या है 18 सेंटीमीटर है, और डिस्टेंस बिटवीन देम, और यहाँ से लेकर ये जो डिस्टेंस है ना इनके बीच में, ये कितना है 9 सेंटीमीटर का है, ठीक है बच्चों। तो आप लिख सकते हो कि पैरेलल साइड, अगर क्वेश्चन 1, चलो स्टार्टिंग जैसे करते हैं वैसे बताती हूँ आपको। तो यहाँ पर लिखो question 1, parallel sides of, parallel sides of trapezium, ठीक है, क्या है, आर 14 सेंटीमीटर एंड 18 सेंटीमीटर, ठीक है। तो distance between them, distance between them जिसे हम हाइट भी कहते हैं, ठीक है, ब्रैकेट में आप यहाँ पर हाइट लिख सकते हो या एच भी लिख सकते हो, वो कितना है 9 सेंटीमीटर। एरिया ऑफ Trapezium हमने निकालना है, तो एरिया ऑफ Trapezium का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, 1/2 मल्टीप्लाई सम ऑफ पैरेलल साइड्स, ठीक है बच्चों, मल्टीप्लाई हाइट। 1/2 मल्टीप्लाई सम क्या है 14, जो पैरेलल साइड्स कौन से 14 एंड 18, 14 प्लस 18 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई हाइट कितनी दी है 9 सेंटीमीटर, ठीक है बच्चों। अब ये कट नहीं रहा तो हम इसको पहले ऐड करेंगे, 14 प्लस 18 कितना आया, 8 प्लस 4 2, 32 सेंटीमीटर आ गए यहाँ पर, मल्टीप्लाई 9 सेंटीमीटर, तो ये किस पे चल जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अब 16 को 9 से मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, फोर फाइव कैरी, नाइन वन ज़ा नाइन प्लस फाइव फोर्टीन, तो one hundred fourteen four centimetre square आ गया, ठीक है। तो क्वेश्चन 1 का जो आंसर आया है वो कितना आया 144 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो वो कौन से ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में है। तो क्वेश्चन 1 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, बी होगी, ठीक है बच्चों। इसी तरह क्वेश्चन 2 है, क्वेश्चन टू में लिखा हुआ है the length of the parallel sides of a trapezium are 19 centimetre, 13 centimetre and its area is one, one hundred twenty eight centimetre square centimetre. ठीक है, the distance between, between the parallel side. बच्चों क्वेश्चन टू, ये पहले Trapezium मैं बना देती हूँ यहाँ पर, ठीक है। ये सेंटी नाइन, थर्टीन सेंटीमीटर, नाइनटीन सेंटीमीटर, जो एरिया है वो वन ट्वेंटी एट सेंटीमीटर दिया है। हमने क्या निकालना है, ये जो हाइट है इसको फाइंड आउट करना है। ठीक है बच्चों, ठीक है। तो आपने क्या करना है, पहले तो वो लिख लो जो गिवन है वो लिख लो यहाँ पर, लेंथ्स ऑफ, अगर आपको ये ऑब्जेक्टिव टाइप नहीं आना है तो किस तरह से आपने लिखना है वो इस तरह से आपने उसको लिखना है। पैरेलल साइड्स ऑफ Trapezium, ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे आर नाइनटीन सेंटीमीटर एंड थर्टीन सेंटीमीटर, राइट बच्चों। और एरिया जो दिया हुआ है, एरिया ऑफ अ Trapezium, ये कितना दिया, वन हंड्रेड ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। हमने किसको, डिस्टेंस को फाइंड करना है, डिस्टेंस हमने क्या करना है, फाइंड करना है। ठीक है, तो बच्चों जो एरिया ऑफ Trapezium का जो फार्मूला है ना वो ही हम यहाँ पर लिखेंगे। ठीक है, वो क्या होता है, one upon two multiply sum of parallel sides, parallel sides multiply height. ठीक है बच्चों, या तो आप हाइट को एक्स मान लो या हाइट को हाइट ही रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। Trapezium कितना है हमारे पास, स्क्वायर सेंटीमीटर, वन ट्वेंटी एट स्क्वायर सेंटीमीटर हमें Trapezium दिया हुआ है। वन अपॉन टू multiply sum of parallel sides, तो थर्टीन प्लस नाइनटीन इंटू हाइट को हमने फाइंड आउट करना है। ठीक है बच्चों, वन ट्वेंटी एट स्क्वायर सेंटीमीटर, वन अपॉन टू इनको हमने ऐड किया तो नाइन प्लस थ्री होता है ट्वेल्व। ठीक है, टू वन करी थर्टी टू सेंटीमीटर मल्टीप्लाई एच आ गया। तो इसको हम करेंगे टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो हमारे पास कितना आ गया, सिक्सटीन सेंटीमीटर मल्टीप्लाई एच आ गया। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर बच्चों एच की वैल्यू निकालें, हमने क्या निकालना है, हाइट की वैल्यू निकालनी है। तो हम क्या करते हैं, हाइट को लिखेंगे और जो सिक्सटीन सेंटीमीटर है तो यहाँ पर मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर डिनोमिनेटर में चले जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी एट स्क्वायर सेंटीमीटर अपॉन सिक्सटीन सेंटीमीटर। ये इससे कट गया। ठीक है, अब ये किस पे जाएगा, आ, या तो आप सीधा टू के टेबल में काट देते हैं ना, टू, टू के टेबल में काटते हैं, फोर के टेबल में काटते हैं, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा एट, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। ठीक है, उसके बाद फोर एट ज़ा थर्टी टू, मतलब कि हाइट कितनी आएगी, एट सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, और ये कौन सी ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है। तो Exercise 18C के क्वेश्चन 2 का आंसर क्या आया, सी आया, 8 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, इस तरह से आपने ये क्वेश्चन 2 को सॉल्व करना था। अब बच्चों क्वेश्चन हम करते हैं 3। क्वेश्चन 3 में क्या बोला गया है, एक मिनट, ठीक है। क्वेश्चन 3 में the parallel sides of a trapezium are in the ratio three is to four. अब बच्चों यहाँ पर क्या है, जो पैरेलल साइड हैं वो थ्री इज टू फोर के रेशियो में दी गई हैं, ठीक है। And the perpendicular distance between them is 12 centimetre. एक Trapezium बना ही देते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से क्लियर हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पर क्या दिया हुआ बच्चों, ये जो है ये इन्होंने दे दिया 12 सेंटीमीटर और साथ में जो एरिया है ना इसका वो कितना दे दिया, 630 square metre. Then it's shorter of the parallel, हमने जो पैरेलल साइड की छोटी वाली साइड है उसको फाइंड आउट करना है, मतलब ये थ्री इज टू फोर की रेशो में दिया हुआ है। अब बच्चों ये रेशो की फॉर्म में हो तो हम क्या करते हैं, उसको क्या कर लेते हैं, एक्स मान लेते हैं, उनके साथ हम वेरिएबल लगा देंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे let parallel sides of trapezium are three x and four x, ठीक है। परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो गिवन है वो आपने लिखना है अगर आपने क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। डिस्टेंस लिख सकते हैं हम यहाँ पर 12 सेंटीमीटर, ठीक है। अब एरिया ऑफ Trapezium, अब बच्चों यहाँ पर हम फार्मूला लिखेंगे one upon two multiply sum of parallel sides into height, ठीक है बच्चों। एरिया ऑफ Trapezium कितना है, 630 square centimetre, right. Multiply one upon two. अब हमने जो सम ऑफ पैरेलल साइड उसको क्या माना था, three x plus four x multiply, और यहाँ पर जो हमारे पास क्या दिया हुआ है, 12 सेंटीमीटर दिया हुआ है। बच्चों ये इसको काट सकते हो आप, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व सेंटीमीटर, तो 6 सेंटीमीटर हो गया। तो हमारे पास क्या इक्वेशन बन गई, 630 square centimetre equal to four plus three कितना होता है, सेवन एक्स इंटू सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है बच्चों। बच्चों अब आपने यहाँ पर क्या करना है, देखो ये सेवन एक्स है और ये सिक्स है, तो यहाँ पर क्या है, ये मल्टीप्लाई में है, इसको पहले यहाँ पर डिनोमिनेटर में ले जाएंगे, डिवाइड में ले जाएंगे, ठीक है। तो ये कितना आ गया, 630 square centimetre upon 6 centimetre equal to seven x, ठीक है बच्चों। सेंटीमीटर से ये सेंटीमीटर कट गया और ये किस पे जाएगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स, जीरो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी। तो हमारे पास क्या बन गई equation, 105 equal to seven x. अब बच्चों यहाँ पर हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे, एक्स इक्वल टू तो 105 अपॉन सेवन आएगा, ठीक है, क्योंकि एक्स की जो वैल्यू है नीचे डिनोमिनेटर में जाती हैं। अब ये कट जाएगा सेवन वन ज़ा सेवन, रिमाइंडर थ्री थर्टी फाइव, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, फिफ्टीन सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अब हमारे पास क्या है, थ्री एक्स था, अब हम एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे, three into five fifteen, sorry three into fifteen कितना आएगा, फोर्टी फाइव सेंटीमीटर आ गया। और four x, four into fifteen कितना आ जाएगा, सिक्सटी सेंटीमीटर। अब हमें क्या पूछा गया है, शॉर्टर साइड पूछा गया, shorter of the parallel side. तो इन दोनों में से छोटी साइड कौन सी है, फोर्टी फाइव सेंटीमीटर, और ये कौन सी ऑप्शन में है, ए ऑप्शन में है। ठीक है ना, तो क्वेश्चन थर्ड का आंसर क्या आ गया, ए आ गया। अब हम करेंगे क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर है, the area of a trapezium is 180 square centimetre, its height is 9 centimetre. If one of the parallel side is longer than the other by 6 centimetre, the length of the longer of the parallel side is. अब देखो बच्चों, गिवन क्या है, एरिया ऑफ Trapezium 180 स्क्वायर सेंटीमीटर। ठीक है, हाइट क्या दी हुई है, 9 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अब इसको समझो, यहाँ पर one of the parallel side is longer than the other by 6, जो दूसरी साइड है उससे 6 लॉन्गर है, 6 ज़्यादा है। अगर हम फर्स्ट साइड को मान लें, let one side, one side of trapezium क्या आ गई, x centimetre, then the other side क्या हो जाएगी, x plus six, six centimetre longer है। ठीक है ना, इन्होंने बोला है ना कि पहला side is longer than the other by 6 centimetre, then other side क्या हो जाएगी, एक्स प्लस सिक्स। ठीक है बच्चों, बस आपने अब एक्स की वैल्यू निकाल लेनी है। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे एरिया ऑफ Trapezium क्या होता है, one upon two multiply sum of parallel sides multiply height, one upon two. अब यहाँ पर क्या है, एक एक्स है तो दूसरी क्या है, एक्स प्लस सिक्स इंटू, और हाइट कितनी दी है, 9 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, और Trapezium हमें कितना दिया, 180 स्क्वायर सेंटीमीटर, 180 स्क्वायर सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अब 180 square centimetre equal to one upon two, यहाँ पर कितना आ जाएगा, टू एक्स प्लस सिक्स, इसको ब्रैकेट में लिख देते हैं, इंटू नाइन सेंटीमीटर। बच्चों जब इस तरह से क्वेश्चन होता है ना, अब ये आपस में नहीं कट रहे हैं, तो बच्चों यहाँ पर जो 2 है, यहाँ पर क्या है, बीच में मल्टीप्लाई है, ये, ये अलग टर्म है, ये अलग है, ये अलग है। ठीक है, तो बच्चों ये जो 2 है यहाँ पर क्या है, डिवाइड में है ना ये, मतलब कि डिनोमिनेटर में, तो यहाँ आकर ये क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो 180 को आप 2 से मल्टीप्लाई करेंगे और जो यहाँ पर 9 है ये यहाँ पर किसमें चले जाएगा, मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पर डिवाइड में चल जाएगा, मतलब न्यूमरेटर में तो डिनोमिनेटर में चले जाएगा। और यहाँ पर क्या रहेगा हमारे पास, टू एक्स प्लस सिक्स। ठीक है बच्चों, सेंटीमीटर लिखने की जरूरत है, हम एंड में लगा लेंगे। अब बच्चों नाइन टू ज़ा एटीन, तो ये यहाँ पर कितना आ गया, twenty multiply two forty equal to two x plus six. अब हमारे पास टू एक्स इधर ले लेंगे, फोर्टी, अब यहाँ पर प्लस सिक्स है तो यहाँ पर माइनस सिक्स आ जाएगा, टू एक्स इक्वल टू यहाँ पर कितना है thirty four, x equal to thirty four upon two, two one ज़ा टू, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई सेवनटीन सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अब हमारे पास एक साइड क्या होगी सेवनटीन सेंटीमीटर, दूसरी साइड क्या होगी एक्स प्लस सिक्स था, सेवनटीन प्लस सिक्स, तो सेवनटीन प्लस सिक्स कितना है यहाँ पर ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर। ठीक है, तो हमने कौन सी बतानी थी, लॉन्गर साइड को बताना था ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर। तो ये जो आंसर है ये बी ऑप्शन में है, तो क्वेश्चन फोर की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, बी होगी। और जब हम करेंगे क्वेश्चन फाइव, क्वेश्चन फाइव है in the given figure A B parallel D C, A B जो है डी सी के पैरेलल बन रहा है, D A perpendicular A B, मतलब ये कि हमारी हाइट है। If D C seven centimetre, B C ten centimetre, A B जो है थर्टीन सेंटीमीटर है एंड सी एल है perpendicular A B, find the area of A B C D. हमने बच्चों इसका एरिया निकालना है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों आप ये देख रहे होंगे ये क्या बन रहा है, Trapezium बन रहा है। ठीक है ना, अब यहाँ पर क्या है, हमारे पास दो साइड तो दी गई हैं, पर हमारे पास क्या है, ये वाली साइड हाइट नहीं है हमारे पास। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम हाइट को निकालेंगे। अब जैसे अब यहाँ पर आप देखोगे, अब जो यहाँ पर एल बी की साइड कैसे निकालेंगे हम, ए बी में से हम, हमें पता है कि जो डी सी है वो ए एल के पैरेलल है। ठीक है, अगर डी सी सेवन सेंटीमीटर है तो ए एल भी सेवन सेंटीमीटर होगी। ठीक है, तो हमने एल बी की साइड को निकालना है, तो हम क्या करेंगे, ए बी में से ए एल को माइनस कर देंगे तो हमारे पास ए बी आ जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पर हाइपोटेन्यूज है, बेस है, हमने परपेंडिकुलर निकालना है, तो बाय पाइथागोरस थ्योरम हमारे पास ये वाला निकल जाएगा। ठीक है, तो पहले हम क्वेश्चन को करते हैं कि हमने इसको कैसे करना है। ये मैंने ऑलरेडी इसको ड्रॉ कर दिया है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, इन, या फिगर लिख लो आप, फिगर भी लिख सकते हैं ना, या Trapezium लिख लो, in figure A B C D. तो बच्चों क्या क्या दिया हुआ था इन्होंने, A B parallel D C, A B parallel A B parallel D C, ठीक है बच्चों। और जो A D perpendicular A B जो दिया हुआ है वो इसमें से लिख लेना है आपने, ठीक है। आ, क्या था, डी ए, डी ए या ए डी लिख दो, डी ए डी ए आएगा क्योंकि ए के ऊपर परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर ए बी, राइट बच्चों। अब डी सी हमारे पास दी हुई है सेवन सेंटीमीटर और ए बी हमारे पास दी है थर्टीन सेंटीमीटर और सी बी हमारे पास दी है टेन सेंटीमीटर, ठीक है। या बी सी भी लिख सकते हैं, यहाँ पर बी सी लिखा होगा ना तो कोई बात नहीं, बी सी सी बी एक ही बात है, टेन सेंटीमीटर है, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, सी एल जो है परपेंडिकुलर बना रहा है ए बी पे, ठीक है ना, ये नाइन्टी डिग्री का एंगल बना रहा है, तो ये क्या बन गया हमारे पास, राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। तो so from right right triangle C L B, C L B, ठीक है बच्चों। यहाँ पर हमारे पास जो हाइपोटेन्यूज है सी बी कितना है, टेन सेंटीमीटर है, हमने एल बी को निकालना है। तो बच्चों एल बी कैसे निकालेंगे हम, ए बी माइनस यहाँ पर क्या आ जाएगा एल बी, ठीक है। तो हमें पता है कि जो डी सी, डी सी क्या है इसके, आ, मतलब कि ये क्या बना हमारे पास, आ, एक हमारे पास क्या बन रहा है, ये स्क्वायर बन रहा है। तो स्क्वायर में जो या परपेंडिकुलर जो पैरेललोग्राम बन रहा है, जो मर्जी है स्क्वायर है, तो स्क्वायर में या पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड्स क्या इक्वल होती हैं, ठीक है। तो L B equal to A B thirteen minus A L कितना आ जाएगा हमारे पास, नहीं थर्टीन, हाँ तो ए एल हमारे पास कितना आ जाएगा, सेवन सेंटीमीटर। थर्टीन में से सेवन लेस किया तो हमारे पास कितना आ जाएगा, सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है बच्चों। तो हमारे पास एल बी कितनी आ गई, सिक्स सेंटीमीटर आ गई, राइट, ठीक है। अब हमने क्या करना है, by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem. बच्चों अगर आपको ना एक बार क्वेश्चन नहीं समझ आ रहा है तो वीडियो को दोबारा ज़रूर देखो, आपको क्लियर समझ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बाय पाइथागोरस थ्योरम तो क्या होता है, बी सी ये हमारा हाइपोटेन्यूज है, B C square equal to C L square L B square, C L square plus L B square. Perpendicular को तो हमने निकालना ही है, ठीक है। बी सी स्क्वायर हमारे पास है टेन स्क्वायर, सी एल हमारे पास आ गया, सी एल को तो हमने निकालना है, हमने एल बी स्क्वायर हमारे पास आ गया सिक्स स्क्वायर, टेन स्क्वायर हंड्रेड आ गया, तो सी एल स्क्वायर प्लस यहाँ पर सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो सी एल स्क्वायर को इधर लिख देते हैं, तो हंड्रेड यहाँ पर प्लस थर्टी सिक्स है माइनस थर्टी सिक्स आ गया, सी एल स्क्वायर हंड्रेड में से थर्टी सिक्स को माइनस किया तो हमारे पास कितना आ गया, सिक्सटी फोर आ गया। अब ये स्क्वायर है तो इसको हम हटाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर रूट सिक्सटी फोर आ जाएगा, तो रूट सिक्सटी फोर किसका स्क्वायर है, सी एल, वो 8 का स्क्वायर है, 8 इंटू 8, तो कितने आ जाएगी 8 सेंटीमीटर। तो हमारे पास ये वाली क्या आ गई 8 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अब हमारे पास ये Trapezium बन गया, यहाँ पर दो पैरेलल साइड बन गई और ये हाइट भी हमें मिल गई है। ठीक है, तो अब हम यहाँ पर एरिया ऑफ Trapezium का फॉर्मूला लगाएंगे। एरिया ऑफ Trapezium वो कहता है 1/2 multiply sum of parallel sides into height. ठीक है, 1/2 पैरेलल साइड्स हमारे पास क्या थी बच्चों, 7 सेंटीमीटर और 13 सेंटीमीटर, ये हमने पूरी साइड लेनी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे 7 सेंटीमीटर प्लस 13 सेंटीमीटर इंटू, अब हाइट हमारे पास कितनी आ गई है, ये सी एल 8 सेंटीमीटर, यहाँ पर लिखेंगे 8 सेंटीमीटर, 2 4 ज़ा 8 कट गया। अब यहाँ पर क्या गया, 7 प्लस 3 13, सॉरी, तो आ जाएगा 20 सेंटीमीटर इंटू 4 सेंटीमीटर, तो 20 को 4 से मल्टीप्लाई किया तो 80 स्क्वायर सेंटीमीटर आ गया। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से तो हम यहाँ पर लिख भी सकते हैं, नहीं हमने तो ये लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, ये तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है। ठीक है, तो बस 80 सेंटीमीटर इस तरह से आपने सॉ-, सॉल्व करना है। ठीक है बच्चों, आप अगर फिर अगर आपको समझ आ जाता है तो आप तो शॉर्टकट यूज़ कर सकते हो इसका, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए, अगर आपको ऑब्जेक्टिव टाइप की बजाय वैसे क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आपने इस तरह से सॉल्व करना है। इसका आंसर है 80 स्क्वायर सेंटीमीटर और ये कौन से ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है, तो फिफ्थ की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, सी होगी। ठीक है बच्चों, इस तरह से आपने ये Exercise 18C के क्वेश्चन को सॉल्व करना था। आई होप आपको वीडियो यूज़फुल लगी होगी। वीडियो यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में, वीडियो में हम टेस्ट पेपर 18 को सॉल्व करेंगे।